RBI ने डोमेस्टिक मनी ट्रांसफर फ्रेमवर्क में कुछ बदलाव किए हैं और इन बदलावों के बाद जिस बैंक के जरिए पैसे ट्रांसफर किए जा रहे हैं, उस बैंक के लिए जरूरी होगा बेनिफिशियरी के नाम और पते के रिकॉर्ड रखना। RBI के इस बदलाव पर ज्यादा जानकारी लेते हैं मेरी सहयोगी एकता सूरी से, जो कि मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है। एकता, डिटेल्स दीजिए, क्या है ये नए नियम?
जी बिल्कुल दीपक, RBI ने ये जो डोमेस्टिक मनी ट्रांसफर है इसके फ्रेमवर्क में बदलाव किया है जो कि लागू होगा नवंबर 1 2024 से। अब इस फ्रेमवर्क के बदलाव से होगा क्या कि अगर कोई कैश पे आउट हो रहा है तो जो रेमिटर बैंक है जहां से वो पैसा निकल रहा है या फिर कोई बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंट है, उसके लिए ये मैंडेटरी हो जाएगा कि वो बेनिफिशियरी यानी कि जो पैसे रिसीव कर रहा है उसका नाम और पते का वो रिकॉर्ड रखें। अगर हम कैश पे इन की बात करें यानी कि पैसा जो आ रहा है आपके अकाउंट में, तो हर एक जो रेमिटर बैंक है वो कह रहा है कि जो आईएमपीएस और एनईएफटी ट्रांजैक्शंस होती हैं इसमें जो आपको पैसे भेज रहा है उसकी डिटेल्स भी क्लियर होगी। इसके अलावा जो रेमिटर है यानी कि जो पैसे भेज रहा है उसे ऑफिशियली वैलिडेट करना होगा रेमिटर बैंक यानी कि जहां से पैसे जा रहे हैं, या फिर बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंट को एक फोन कॉल के जरिए या फिर ऑफिशियली वैलिडेटेड डॉक्यूमेंट्स के जरिए। ये केवाईसी के तहत जो है अब ये अहम हो गया है। इसमें ये भी कहा गया है कि हर एक ट्रांजैक्शन में अब एक एडिशनल जो वेरिफिकेशन फैक्टर है उसे भी ऐड किया गया है और साथ में ये जो पेमेंट सिस्टम जो ये जो फ्रेमवर्क है इसमें ये बदलाव इसलिए जरूरी बोला गया क्योंकि जब ये फ्रेमवर्क बनाया गया था तब उतने बैंकिंग आउटलेट्स नहीं थे, उतने पेमेंट सिस्टम्स नहीं थे, क्योंकि इनमें दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, इसीलिए ये जो डोमेस्टिक मनी ट्रांसफर फ्रेमवर्क है इसमें RBI ने बदलाव RBI ने इसमें बदलाव किया है। दीपक।
शुक्रिया एकता इस तमाम जानकारी के लिए।